हेलो एवरीवन, आज हम पर्यायवाची शब्द करेंगे। व्याकरण के शब्द ज्ञान है यहाँ पर और इनके हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। कक्षा नौ के लिए उपयोगी है, साथ ही अन्य परीक्षाओं के लिए भी काफ़ी उपयोगी पाए गए हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, हवा का पर्यायवाची क्या है? हवा का पर्यायवाची शब्द, इसमें आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, चक्रवात, पावस, समीर और सुधा। तो इसका सही जवाब है हमारा समीर। हवा का दूसरा नाम होता है समीर। पर्यायवाची शब्द चल रहे हैं। तो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि चंद्रमा का पर्यायवाची हमें बताना है। इसके भी हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं, दिवाकर, निशि, शशि, मार्तंड। तो यहाँ पर सही जवाब है शशि, चंद्रमा को कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ रहा है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आँख का पर्यायवाची शब्द नहीं पूछा है इसने। तो चक्षु, लोचन, दृष्टि, नेत्र। तो आप देखोगे कि चक्षु आँख को कहते हैं, लोचन भी कहते हैं और नेत्र भी कहते हैं। तो सही जवाब है हमारा गै, ऑप्शन गै, दृष्टि आँख को नहीं कहा जाता है, ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है कि निम्नलिखित में से दिनकर किसका पर्यायवाची है? तो दिनकर किसका है? ऑप्शन है सूर्य, निशाचर, सुधाकर या विभाकर। तो सूर्य दिनकर को कहा जाता है, ये हमारा सही है। दिन करने वाला यानी सूर्य, तो सूर्य का पर्यायवाची क्या है? दिन करने वाला, दिनकर। उसके बाद हमारा प्रश्न आ जाता है, अरविंद का पर्यायवाची क्या है? अरविंद का पर्यायवाची शब्द क्या है? यहाँ पर देखो, अरब का निवासी, अरबी, भ्रमर या कमल। आपने पर्यायवाची शब्द यदि थोड़ा सा भी एक बार भी रीडिंग लगाई है तो आपको ध्यान है कि कमल को हम क्या कहते हैं? अरविंद कहते हैं। कमल के पुष्प को क्या कहा जाता है? अरविंद क्या कहा जाता है। और कई लोगों का ये नाम भी होता है, अरविंद कई लोगों का नाम भी होता है और इसे हम कमल भी कहते हैं। अन्य शब्दों में पर्यायवाची किसे कहा जाता है? सेम वैसा ही दूसरा शब्द जिसका वही अर्थ हो। तो नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है, घर का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो विहार, निकेतन, मंदिर या नग, इनमें से क्या कहेंगे? निकेतन जो होता है वो हमारे घर को भी कहा जाता है। जैसे विद्या निकेतन यानी विद्या का घर, स्कूल को विद्या निकेतन कहा जाता है। उसी तरह से निकेतन का पर्यायवाची क्या हुआ? घर हुआ। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है, नदी का पर्यायवाची शब्द, अब देखो मंदाकिनी गंगा को कहते हैं, जलज कमल को कहते हैं, भागीरथी गंगा को कहते हैं, तो सरिता यहाँ पर नदी को कहा जाता है। तो सही जवाब क्या है हमारा? सरिता। सरिता हमारा सही जवाब है। आज हम पर्यायवाची शब्द कर रहे हैं। पर्यायवाची का तात्पर्य होता है वैसे ही अर्थ देने वाला शब्द। पर्यायवाची एक दूसरे का पर्याय हो जो, यानी एक के स्थान पर दूसरे का हम प्रयोग कर सकें, उसे कौन सा शब्द कहा जाता है? पर्यायवाची शब्द कहा जाता है। उसके बाद देखो धरती का पूछा है तो चंचला, विपुला, सरसी, अचला। धरती का क्या होता है? दू-, दूसरा नाम होता है अचला। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ रहा है, घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, नहीं पर भी हमें ध्यान देना है। तो कटक, अश्व, घोटक है। यहाँ पर आप देखो ये सारे इसके पर्यायवाची हैं और हमारा सही जवाब है कटक घोड़ा को नहीं कहते हैं, नहीं कहते हैं, नहीं पे ध्यान जरूर देना आप, ठीक है। कभी ये मत सोचना कि ये इसका पर्यायवाची है, तो कटक जो है हमारा सही जवाब है, ये नहीं है इसका पर्यायवाची, बाकी तीनों हैं। ये वाले तीनों घोड़ा के पर्यायवाची शब्द हैं और ये वाला नहीं है। उसके बाद हमारा प्रश्न आता है न्यायिक विनायक का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो विनायक का पर्यायवाची शब्द जो है वह है गणेश जी को कहते हैं, सभी को पता भी है। एक बार फिर से हम देख लेते हैं। तो हमारा नेक्स्ट प्रश्न आता है अनुपम का पर्यायवाची शब्द क्या है? अनुपम अद्वितीय को कहा जाता है, अद्वितीय को कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न पे आ जाते हैं हम। तो नेक्स्ट प्रश्न हमारा क्या है? हनुमान का पर्यायवाची शब्द नहीं पे फिर से ध्यान देंगे तो नहीं है पे हमें ध्यान लगाना है। इसमें हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं। चार ऑप्शन क्या क्या हैं हमारे? पवनसुत, मारुति, अंजनी पुत्र और विनायक। तो हमने देखा कि ये वाला नहीं है, बाकी सब हनुमान जी के नाम है। ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है। तो नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है असुर का पर्यायवाची शब्द नहीं पे फिर से ध्यान देना है। तो धनुज, दैत्य, दानव, यक्ष। तो आपको सही जवाब साथ साथ कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हो। यक्ष दानव को नहीं कहा जाता है। अंधकार का पर्यायवाची शब्द क्या है? पंक, आतंक, तिमिर और घन। तो यहाँ पर इसका पर्यायवाची शब्द है पूछा है, तो तिमिर जो है अंधकार का पर्यायवाची शब्द है।
उसके बाद देखो हमारा प्रश्न आ रहा है कि फूल का पर्यायवाची शब्द नहीं है। फूल का पर्यायवाची शब्द में नहीं पूछा है हमें, तो तनुजा फूल का नहीं होता, तनुजा यानी पुत्री होता है, ये नहीं है। वीणा पानी का पर्यायवाची शब्द क्या है? वीणा पानी का पर्यायवाची शब्द है ऑप्शन चार है रंभा, सरस्वती, लक्ष्मी और कमल। तो इनमें से हमें ये बताना है कि कौन सा है, तो है का जवाब है सरस्वती। वीणा पानी किसे कहते हैं? सरस्वती माता जी को कहते हैं, जो अपने हाथ में वीणा धारण किए हुए रहती हैं, इसलिए उन्हें वीणा पानी भी कहा जाता है। पानी यानी हाथ होता है। तीर का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अब फिर से नहीं पे ध्यान देना है, तो तीर का पर्यायवाची शब्द नहीं बोला है। यहाँ देखो तार, बाण, शर और नाराज, ये इसमें नहीं शब्द आया है, बाकी हम है कर लेते हैं यहाँ पे। तो ऑप्शन के अनुसार तीर का पर्यायवाची शब्द है बाण। इंद्र का पर्यायवाची शब्द है, इंद्र किसे कहते हैं? मधवा। विनायक नहीं है, राजराज भी नहीं है, बाजीगर भी नहीं है, तो आंसर क्या है? ये वाला सही जवाब है। कंचन का पर्यायवाची शब्द है, है पे हमें फिर से यहाँ पर ध्यान देना है, तो कनक कहा जाता है सोने को, कंचन को। हीरा तो नहीं है, तांबा भी नहीं है, चांदी भी नहीं है, तो सही जवाब क्या है? कनक, कंचन या सोना, इनको कहा जाता है। आज के हम पर्यायवाची शब्द यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you for watching.